हेलो स्टूडेंट, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Targetsemester में। आज हम आपके सामने हिस्ट्री के नेक्स्ट लेक्चर को लेकर के हाजिर हैं और इसमें हम लोग देखेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके होंगे 104, 104, 104 का यूनिट 2, ठीक है ना, यूनिट 2। और इसमें 20 क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन याद रखिए कि आपको यहाँ पे सिर्फ मैं आंसर्स बताऊंगा और कुछ क्वेश्चंस और उसके साथ पूछूंगा, ठीक है ना। आपके कमेंट से ये पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है, क्योंकि जो मैं क्वेश्चंस पूछूंगा उसके आंसर को आपको कमेंट में कमेंट करना है, ठीक है ना। कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट करना है और बताना है कि, अ, मतलब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उसका आंसर आपको बताना है, ठीक है। इस तरीके से हमारी जो टीम है ये कम से कम ये पता लगा पाएगी कि बच्चों का प्रिपरेशन कितना हो चुका है। और इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास हम लोग का होगा उसमें विथ कॉन्सेप्ट और फैक्ट हम लोग टोटली सीरीज को कवर करेंगे और फिर बच्चों के जो कमेंट होंगे उस कमेंट के आधार पे हम लोग ये पता लगा पाएंगे कि बच्चों की प्रिपरेशन कितनी है और किस एफर्ट के साथ हम लोगों को बच्चों को क्लास प्रोवाइड करना है, ठीक है ना। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं और हम लोग देखें, देखेंगे कि यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है एग्जाम के दृष्टिकोण से कौन कौन से हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस, टॉप, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। और ध्यान रखिए कि यहाँ पे सिर्फ आपको आंसर्स और बताया जाएगा और कुछ क्वेश्चंस उससे रिलेटेड, जैसे होता नहीं है कि एक टॉपिक से तीन चार क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है ना। तो कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, कैसे कैसे क्वेश्चन बनेंगे, वहां से हम आपको क्वेश्चंस पूछेंगे और आपको आंसर, अ, पिन करना है। और ये, ये एक बात ये भी याद रखिए कि कौन से क्वेश्चंस, अ, कौन से क्वेश्चन से रिलेटेड है उसका नंबर लिखना है और उसके बाद कमेंट बॉक्स में आपको उन, उसका आंसर जो है देना है, ठीक है ना। ये बात समझ लीजिए, ठीक है। मतलब मान के चलिए कि अगर ये क्वेश्चन है, ठीक है, किस सुल्तान ने दोआब में कर वृद्धि की थी, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। तो यहां से ये क्लियर हो गया कि मोहम्मद बिन तुगलक किस वंश का शासक था, तो तुगलक वंश का शासक था, ठीक है ना। तो तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी, इस तरीके से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और वो क्वेश्चन हम पूछेंगे और आप कमेंट में आंसर देंगे, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे देखते हैं। आ, क्वेश्चन नंबर वन है। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि किस सुल्तान ने दोआब में कर वृद्धि की थी, which sultan increase tax in Doab, ठीक है ना। तो आपका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Muhammad bin Tughlaq. अब हम लोग समझते हैं दोआब क्या होता है, चूंकि ये ज्योग्राफिकल टर्म्स है, लेकिन यहाँ पर भी हम लोग देख लेते हैं। जैसे मान के चलिए कि दो नदियों का क्षेत्र है, ठीक है, और दो नदियों के क्षेत्र में जो बीच का एरिया होता है इसे हम लोग दोआब बोलते हैं, दोआब बोलते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर जो कर था वो वृद्धि किया था, किसने वृद्धि किया था, मोहम्मद बिन तुगलक है। और आपका क्वेश्चन यहाँ पे है, मोहम्मद बिन तुगलक किस वंश का शासक था, किस वंश का शासक था, ठीक है ना। और इस तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? तुगलक, तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी, ठीक है ना। क्लियर है? ये दो क्वेश्चंस आपके इस क्वेश्चन से रिलेटेड हैं। इसी तरीके से जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन से रिलेटेड दो क्वेश्चन है, इसके आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में देना है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जो कर की वृद्धि की गई थी दोआब क्षेत्र में, दोआब क्षेत्र में कर की वृद्धि की गई थी, ठीक है ना। क्लियर है? और चूंकि मान के चलिए एक टॉपिक है, एक टॉपिक मान के चलिए मोहम्मद बिन तुगलक, तो इससे रिलेटेड चूंकि इसने जो है एक शासक के तौर पे बहुत सारे काम किए होंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से क्वेश्चन निकल करके आएंगे जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है ना। चलें आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए, चलें आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है सिकंदर लोदी ने किस शहर की स्थापना की थी? Which city was founded by Sikandar Lodi, ठीक है ना। तो आपका सही आंसर हो जाएगा आगरा, ठीक है ना। आगरा शहर की स्थापना किसने करी थी? आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने की थी। अब आपको ये पता चल गया कि जो सिकंदर लोदी है ये लोदी वंश का शासक है। किस वंश का शासक है? लोदी वंश का शासक। यहां से आपका क्वेश्चन कि इसकी स्थापना किसने की थी? लोदी वंश की स्थापना किसने की थी और किस वंश के बाद इसकी स्थापना हुई थी? किस वंश के बाद इसकी स्थापना हुई थी? ये दो क्वेश्चंस आपको कवर करना है, दोनों क्वेश्चंस के आंसर देना है। इससे आपको ये पत, आ, हमारी टीम को ये पता चल पाएगा कि आपका प्रिपरेशन कैसा है और जो नेक्स्ट वीडियो हम लोग को प्रोवाइड करना है किस तरीके की वीडियो होनी चाहिए, ठीक है ना। इस बात का ध्यान खास करके रखा जाना चाहिए ताकि बच्चों को बेहतर से बेहतर एग्जाम के दृष्टिकोण से और एग्जाम में जो उनके रिजल्ट बने बहुत बेहतरीन बने, इस पे कार्य किया जाएगा, ठीक है। तो ये दूसरा क्वेश्चन का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 निम्नलिखित में से किसके किसके मध्य हुआ था? आपका सही आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोदी और बाबर। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको फैक्ट ये समझना है कि जो इब्राहिम लोदी है, जो इब्राहिम लोदी है ये हार जाता है और बाबर की क्या हो जाती है? जीत हो जाती है, ठीक है। इब्राहिम लोदी हार जाता है, बाबर की जीत हो जाती है और बाबर फिर भारत में, बाबर बाबर भारत में अपना शासन स्थापित करता है और इसके जो शासन या फिर इस वंश से जो रिलेटेड यानी कि जो इसने वंश की स्थापना की थी उसे हम लोग मुगल वंश के नाम से जानते हैं, मुगल वंश, ठीक है ना। और ये मुगल वंश काफी सालों तक, मतलब ये कहें कि मिडाइवल हिस्ट्री का जो आधार है यही है, मध्यकालीन भारत का जो आधार है यही है मुगल वंश, ठीक है ना। मुगल वंश काफी लंबा चला और ये जो मुगल वंश है।
इसी के शासन के दौरान पानीपत का द्वितीय युद्ध और तृतीय युद्ध भी चला था, ठीक है ना। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध और पानीपत का तृतीय युद्ध किन दोनों के बीच में हुआ था और किसकी हार और किसकी जीत हुई थी, ये आपको कमेंट करके बताना है। टॉपिक आप समझ लीजिए, पानीपत का युद्ध। पानीपत का तीन युद्ध हुआ था, प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध, तृतीय युद्ध। और आपको बताना है कि प्रथम युद्ध तो यहाँ पे क्लियर हो गया इब्राहिम लोदी बाबर के बीच में, और जब द्वितीय युद्ध है तो द्वितीय युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था और तृतीय युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, ठीक है ना। तो कमेंट करके आपको बताना, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हो गया आपका, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, इब्राहिम लोदी और बाबर, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दीवान ए अमीर कोही, दीवान ए अमीर कोही विभाग की स्थापना किसने की थी? आपका सही आंसर हो जाएगा Muhammad bin Tughlaq, option number D. Muhammad bin Tughlaq ने दीमार, दीवान ए कोही वंश की स्थापना की थी और ये अमीरों से रिलेटेड थी, जैसे कर वगैरह वसूल करने का कार्य ये करते थे, ठीक है ना। तो आपका ये सही आंसर हो जाएगा। अब एक चीज समझिए, ये जो फिरोज तुगलक है ये तुगलक वंश से संबंधित है, जो अलाउद्दीन खिलजी है ये खिलजी वंश से संबंधित है, और ये जो गियासुद्दीन तुगलक है ये भी तुगलक वंश से संबंधित है। इसमें अलग क्या है, अलाउद्दीन खिलजी। अब अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आप बताएंगे कि जो खिलजी वंश की स्थापना करी थी, खिलजी वंश की स्थापना की थी, ये किसने की थी? बात समझ में आ रही है? जो खिलजी वंश की स्थापना की थी किसने की थी? तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी, ठीक है ना। तुगलक वंश, तुगलक वंश और खिलजी वंश, इन दोनों की स्थापना आप बताएंगे। ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर से दो क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका पांचवा क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में देख लीजिए, कह रहा है कि मध्यकालीन मुस्लिम इतिहासकारों ने किस भाषा का प्रयोग किया था? Which language did the medieval history Muslim historians, ठीक है ना। और जो मुस्लिम थे, जो मध्यकालीन भारत था और मध्यकालीन भारत का जो इतिहास है उसमें जो मुस्लिम हिस्टोरियंस थे किस भाषा का प्रयोग किए थे? तो बेसिकली उन्होंने यहाँ पे आपका सही आंसर होना चाहिए फारसी और अरबी। फारसी और अरबी का ज्यादा से ज्यादा उन्होंने प्रयोग किया था, फारसी और उर्दू का नहीं, ठीक है ना। फारसी और उर्दू का नहीं, और अरबी और उर्दू का नहीं, और फारसी और अरबी, ठीक है ना, ये दोनों का प्रयोग ज्यादा किया था। आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ओके, क्लियर है यहाँ तक? चलें आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अच्छा यहां से मैं आपको दे दूं कुछ क्वेश्चंस। सबसे ज्यादा ग्रंथ, सबसे ज्यादा ग्रंथ, ओ ये तो क्वेश्चन नीचे है तो मुझे याद आ गया क्वेश्चन, तो मैंने बताना चाहा। सबसे ज्यादा ग्रंथ किसने लिखा था? अमीर खुसरो। अब यहां से क्वेश्चन देखिए, सल्तनत काल में सबसे अधिक ग्रंथ किसने लिखे? तो अमीर खुसरो ने लिखे थे। सल्तनत काल में सबसे अधिक ग्रंथ किसने लिखे थे? अमीर खुसरो ने लिखे थे। लेकिन आपको एक बात याद रखना है, अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे?
किसके दरबारी कवि थे, इसका आंसर आपको देना है, ठीक है ना, क्लियर है। तो यहाँ पे जो पांचवा क्वेश्चन था, पांचवा क्वेश्चन का आपका सी आंसर सही हो गया, और जो छठवां क्वेश्चन है उसका आपका ए आंसर सही हो गया। लेकिन आपको ये बताना है कि जो अमीर खुसरो हैं ये किसके दरबारी कवि थे। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो किसके, किसके दरबारी कवि थे, दरबारी कवि थे, ठीक है ना, क्लियर है। और मिडाइवल हिस्ट्री में सबसे ज्यादा ग्रंथ इन्होंने ही लिखने का कार्य किया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भा, के भारत आगमन के समय दिल्ली पर किस सुल्तान का शासक था? Which sultan was ruling Delhi at the timings of African travellers Ibn Battuta arrival in India. यानी कि जब इब्न बतूता अफ्रीका से भारत आता है तो उस समय दिल्ली का शासक कौन होता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो है उस समय दिल्ली का शासन, दिल्ली का शासक कर रहा, सॉरी दिल्ली पर शासन कर रहा था, यानी दिल्ली का उस समय यही शासक था और इसी के समय में अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भारत में आए थे, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। सातवां आपका हो गया, सातवां का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है ना। चल नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए। अच्छा एक चीज और याद रखना है आपको, ये तो हो गया आपका मोहम्मद बिन तुगलक के समय में अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भारत में आया था। अब इससे चूंकि ये अफ्रीकी यात्री था, ठीक है ना, जब भारत में आया तो मोहम्मद बिन तुगलक उस समय शासक कर रहा था, शासन कर रहा था। अब ध्यान आपको ये रखना है कि जो अलाउद्दीन खिलजी था और जो बलबन था और जो इल्तुतमिश था, ठीक है ना, ये ये तीनों के तीनों, ये जो बलबन, अलाउद्दीन और इल्तुतमिश, ये लगभग ये सब के सब सल्तनत कालीन थे। अलाउद्दीन खिलजी जो है खिलजी वंश का शासक था। अब आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि अलाउद्दीन खिलजी के समय में कौन मुख्य कवि था, यानी कि अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि कौन था, ये आपको कमेंट करके बताना है। अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि कौन था। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, बेहतरीन प्रिपरेशन कर रहे हैं, एग्जाम के दृष्टिकोण से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इसका आंसर आप जरूर करें, इससे आपको रिवीजन करने का एक मौका मिलेगा, ठीक है ना। चलो सातवां क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तैमूर का भारत पर आक्रमण किस वर्ष हुआ था? आपका सही आंसर देगा तेरह सौ अंठानवे। तेरह सौ अंठानवे में भारत पर आक्रमण हुआ था तैमूर का, ठीक है। अब आपको एक बात याद रखना है कि प्रथम मुस्लिम आक्रमण, प्रथम मुस्लिम आक्रमण, आक्रमण भारत पर कब हुआ था? प्रथम मुस्लिम आक्रमण भारत पर किसने किया था, इसका आंसर आपको देना है। और यहीं से आपकी मेडावल हिस्ट्री स्टार्ट होती है, DDU सिलेबस की, यहीं से मेडावल हिस्ट्री स्टार्ट होती है, ठीक है। तो ये आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि प्रथम मुस्लिम आक्रमण भारत पर किसने किया था, ठीक है। और आपका यहाँ पे सही हो जाएगा तेरह सौ अंठानवे। तेरह सौ अंठानवे का मतलब क्या है कि तैमूर का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अंठानवे में हुआ था, ठीक है ना। अब बढ़ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस सुल्तान के समय राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित की गई थी? During the reigns of which of the following sultanate the capitals was shifted from Delhi to Agra. तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number C, Sikandar Lodi. Sikandar Lodi के समय में ये कहानी की गई थी, ठीक है ना। अब एक बात आपको याद रखना कि मोहम्मद बिन तुगलक एक बार अपनी राजधानी को हटाया था यहाँ से, दिल्ली से हटा करके कहीं और स्थापित किया था। उस जगह का नाम बताना है आपको कि इसने अपनी राजधानी हटा करके कहाँ स्थापित करी थी। लेकिन सिकंदर लोदी ने अपनी राजधानी कहाँ से हटा था, दिल्ली से हटाकर आगरा किया था, और आगरा शहर की स्थापना भी सिकंदर लोदी ने किया था, यह भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ जाते हैं, और वहां पे जो क्वेश्चंस मैंने दिया वो आपको बताना ही है, याद रखिए हर एक क्वेश्चंस बताना है आपको। कमेंट करके आंसर जरूर कीजिएगा, कमेंट करके आप आंसर करेंगे, इससे ये क्लियर हो जाएगा कि आप कितना प्रिपरेशन कर पा रहे हैं और आपको किस तरीके की वीडियो और प्रोवाइड करनी है, इस बात का हमें आइडिया मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सल्तनत युग में दिल्ली के सिंहासन पर राज्य करने वाला राज्य का अंतिम अंतिम वंश था। The kingdom was the last dynasty to rules the throne of Delhi during the Sultanate era, ठीक है ना। सल्तनत एरा था उस समय, वहां पे दिल्ली पर शासन करने वाला अंतिम वंश कौन सा था, तो लोदी वंश था। आपका सी आंसर सही हो जाएगा, लोदी वंश सबसे लास्ट तक शासन किया था, और इसी इब्राहिम लोदी को हरा करके बाबर ने मुगल वंश की स्थापना करी थी, इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये क्वेश्चन मैंने इसके पहले दिया था, हालांकि मैंने उसका आंसर भी बता दिया कि लोदी वंश की स्थापना, लोदी वंश का पतन करके मुगल वंश की स्थापना की गई थी बाबर के द्वारा। बाबर के बाद हुमायूं आता है, उसके बाद अकबर आता है, सारे जितने भी शासक थे मुगल वंश के वो धीरे धीरे आते चले जाते हैं। और फाइनली इन इसके बाद इसके बाद मुगल वंश का डिस्ट्रॉय होने के बाद, यानी कि जो मुगल वंश था उसके पतन होने के बाद डायरेक्टली अंग्रेजों का शासन हुआ था लगभग लगभग 1500-1600 के आसपास में। 1600 ईस्वी में जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में कदम रखी थी, तभी से धीरे धीरे मुगल वंश डिस्ट्रॉय होना शुरू हो गया था, ठीक है ना। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो दसवां क्वेश्चन जो था आपका सही आंसर हो जाएगा लोधी वंश, ठीक है ना, पता चल गया। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लोधी वंश का संस्थापक कौन था, तो आपका सही आंसर हो जाएगा बहलोल लोधी, ठीक है ना। बहलोल लोधी के द्वारा लोदी वंश की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? बहलोल लोदी के द्वारा लोदी वंश की स्थापना की गई थी। और लोदी वंश का सबसे प्रतापी जो शासक था वो सिकंदर लोदी था। ये भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा है तो इसको भी आपको याद रखना है। इंग्लिश में देख लेते हैं who was the founder of the Lodi dynasty. Lodi dynasty का जो फाउंडर है वो है बहलोल लोदी और इसका जो सबसे प्रतापी शासक है वो सिकंदर लोदी, ठीक है ना। आपको ये भी याद रखना है। सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी, इसने ही अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा किया था, ये भी आपको याद रखना है। आपको क्वेश्चंस जो हम दे रहे हैं उसको बताना है कमेंट में, जरूर कमेंट करके, और जो चीजें हम पढ़ा दे रहे हैं इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए, तो आपका ग्यारहवां क्वेश्चन हो गया, ग्यारहवां का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बहलोल लोदी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन लोदी शासक हिंदू माँ का बेटा था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 101 परसेंट, 101 परसेंट इसका एग्जाम में आने के चांसेस हैं। ये क्वेश्चंस एग्जाम में आने का 101 परसेंट चांस है, 100 नहीं, मैं कह रहा हूँ 101 परसेंट, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन लोधी शासक हिंदू माँ का बेटा था? आपका सही आंसर हो जाएगा Sikandar Lodi, option number B, ठीक है ना। सिकंदर लोधी हिंदू माँ का बेटा था। Which of the following Lodi rulers was the son of Hindu mothers, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा शहर सिकंदर लोदी के द्वारा स्थापित किया गया था? इसका आंसर मैंने ऑलरेडी दे दिया है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिकंदर लोदी ने पंद्रह पंद्रह सौ चार में आगरा नगर की नींव डाली, क्योंकि क्योंकि यह इटावा, बयाना, ग्वालियर, धौलपुर आदि जागीरों पर अधिक नियंत्रण रखना चाहता था। यही इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Sikandar Lodi laid the foundations of Agra cities in 1504 AD because it wanted more control over the Jagires, Jagiros like Etawah, Banawa, Banaya, Bayana, Gwalior and Dholpur etc, ठीक है ना। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है लोधी वंश का सबसे सर्वश्रेष्ठ शासक, अभी इसके पहले मैंने आपको बताया और फिर से यही क्वेश्चन पूछ भी दिया। तो सिकंदर लोधी लोधी वंश का सबसे सर्वश्रेष्ठ शासक था, यानी कि ये सबसे प्रतापी, सबसे महान, सबसे सर्वश्रेष्ठ कह सकते हैं। और ये शासक जो था वो कौन था? तो वो था option number B Sikandar Lodi, ठीक है ना। क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार से पूछेगा कि लोधी वंश का सबसे प्रतापी शासक, सबसे सर्वश्रेष्ठ शासक, सबसे महान शासक कौन था? तो वो सिकंदर लोधी हो जाएगा। और इसने ही आगरा की स्थापना की थी, आगरा की नींव डाली थी, और किस लिए डाली थी इसका कारण भी अभी आपने जान लिया पिछले वाले क्वेश्चन में, ठीक है ना। अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
क्वेश्चन नंबर जो 16 है आपका कह रहा है, बादलगढ़ किले का निर्माण किसने कराया था? आपका सही answer option number B, Sikandar Lodi. Sikandar Lodi ने बादलगढ़ किले पर बादलगढ़ किले का निर्माण कराया था, इसको आपको याद रखना है। सबसे प्रतापी शासक था, महत्वाकांक्षी था, धीरे धीरे अपने राज्य को फैला रहा था। यही कारण था कि अलग अलग क्षेत्रों पर आक्रमण करता, उसको जीतता और जीतने के बाद वो उन पे नियंत्रण बना के रखना चाहता था, जिसकी वजह से तरह तरह के शहरों की स्थापना की और भी कई कार्य किए, ठीक है ना। फिलहाल बादलगढ़ किले का निर्माण जिसने कराया था वो सिकंदर लोदी था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। भूलना नहीं है, बादलगढ़ किले का निर्माण किसने कराया था? तो बादलगढ़ किले का निर्माण सिकंदर लोदी ने कराया था और यह लोदी वंश का सबसे प्रतापी शासक था। आपको कमेंट करके बताना है कि लोदी वंश की स्थापना किसने की थी। 1526 ईस्वी में हुए पानीपत के प्रथम युद्ध के समय दिल्ली का सुल्तान था। Who was the Sultan, uh, who was the Sultanate of Delhi, Sultan of Delhi at the times of the first battle of Panipat in fifty twenty six AD, ठीक है ना। तो आपका सही हो जाएगा इब्राहिम लोदी, ठीक है ना। इब्राहिम लोदी था। इब्राहिम लोदी, इन दोनों का आक्रमण होता है, बाबर और इब्राहिम लोदी का आक्रमण नहीं होता है बल्कि युद्ध होता है। तो जब युद्ध होता है तो इब्राहिम लोदी इसमें हार जाता है, बाबर की जीत हो जाती है और जब बाबर की जीत होता है वहीं से मुगल वंश की स्थापना हो जाती है और मुगल वंश धीरे धीरे भारत में पांव पसारने लगा था वहीं से, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारह नंबर का, दिल्ली का वो कौन सा हुए, कौन सा हुए मारा गया था? दिल्ली का वो कौन सा शासक होगा, सुल्तान था। दिल्ली का वो कौन सा सुल्तान था जो युद्ध लड़ते हुए मारा गया था, ठीक है ना। तो ये इब्राहिम लोदी ही था, युद्ध लड़ते हुए ही मारा गया था, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, इसको आपको ध्यान रखना है। दिल्ली का वो कौन सा शासक था जो युद्ध लड़ते हुए मारा गया था, युद्ध में ही मार दिया गया था, वो कौन सा था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number C Ibrahim Lodi, ठीक है ना, इब्राहिम लोदी, ठीक है। हिंदी में मिस्टेक है तो इंग्लिश में भी होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने जौनपुर को दोबारा सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था? Which of the following sultanate sultan against annexed Jaunpur to Delhi Sultanate. तो आपका सही आंसर हो जाएगा Bahlol Lodi, option number D आपका सही हो जाएगा। बहलोल लोदी ने किसको वापस से जौनपुर को, जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में वापस से मिला लिया था। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। आपका उन्नीस नंबर का क्वेश्चन था। बीस नंबर का क्वेश्चन, बीस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है।
वह कौन सा सुल्तान था जिसने खाद्यान्न पर जकात हटा लिया था? यानी कि पहले एक कर लगता था जकात कर, और ये जो जकात कर लगता था ये भोजन पे लगता था, ठीक है ना, लोगों को खाने पीने की जो चीजें थी उस पर ये कर लगता था। लेकिन एक शासक था जिसने इस कर को हटा लिया था और वो शासक था सिकंदर लोदी, और इसीलिए इसे सर्वश्रेष्ठ, महान और सबसे महत्वाकांक्षी शासक भी कहा गया है। और ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है, इंग्लिश में भी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और जो कर था उसका नाम था जकात कर, ठीक है ना। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, केवल 20 क्वेश्चंस, और जितने क्वेश्चंस आपको बताएंगे उसको कमेंट करके आप आंसर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।